हाँ भाई, तो हमने कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के खूब क्वेश्चन कर लिए कि कहाँ यूज करते हैं, किस तरीके से यूज करते हैं। अब हम एक नई चीज पढ़ रहे थे, kinetic energy of the system with respect to ground. तो उसके लिए कुछ चीजें मैंने आपको बताई थी, जैसे कि ये कि हमने जब सेंटर ऑफ मास लिखना सीखा था तो ऐसे लिखते थे सेंटर ऑफ मास। अब सेंटर ऑफ मास को ही अगर मैं ओरिजिन पे ले लूं, मतलब मैं सारी चीजें with respect to centre of mass देख रहा हूं, तो उस केस में M one R one with respect to centre of mass, ये R one with respect to centre of mass का मतलब क्या है कि जैसे यहाँ पे हम आर वन लिखते थे, आर वन का मतलब क्या है कि एम वन की ओरिजिन से ये जो पोजीशन वेक्टर है, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में जो पोजीशन वेक्टर है वो है आर वन। लेकिन यहाँ पे पोजीशन वेक्टर हमने किसके रिस्पेक्ट में ले रहे हैं अब, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में। हमने सेंटर ऑफ मास को ही ओरिजिन ले लिया, इसका मतलब हम जो ये सेंटर ऑफ मास को हमने ओरिजिन मान लिया, मतलब हम सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में अब सब कुछ लिख रहे हैं। तो एम वन की हमने पोजीशन सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में लिखी, एम टू की पोजीशन सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में लिखी, तो ये आर सी ओ एम कितना हो जाएगा, जीरो। कैसे? आर सी ओ एम का मतलब क्या है, सेंटर ऑफ मास की पोजीशन ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। अब उसी को तो ओरिजिन ले लिया हमने, तो मतलब ये चीज क्या हो जाएगी, जीरो। इसका मतलब ये चीज क्या आ जाएगी, जीरो। इसको बोलते हैं mass moment with respect to centre of mass, कितना आ गया, जीरो। इसको डिफरेंशिएट किया तो ये velocity with respect to centre of mass, M mass into velocity with respect to centre of mass भी कितना आ जाएगा, जीरो। तो इससे मैं लिख सकता हूँ कि सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में total momentum of the system क्या रहेगा हमेशा, जीरो। इसको डिफरेंशिएट किया तो क्या, इसको डिफरेंशिएट किया तो क्या आ गया, mass into acceleration of the particle with respect to centre of mass भी क्या आ जाएगा, जीरो। मतलब जितने भी टोटल, जितने भी अलग अलग पार्टिकल हैं सभी के लिए अगर हम लगाएंगे, इसका मतलब total external force on the system is zero in centre of mass frame. Centre of mass के फ्रेम में टोटल एक्सटर्नल फोर्स भी सिस्टम पर कितना आएगा, जीरो। ठीक है, ये चीज हमने सीखी थी। फिर हम निकालना सीख रहे थे kinetic energy, kinetic energy of the particle. तो kinetic energy of the particle बड़ा ही आसान है, हाफ एम we square, एक ही पार्टिकल है। अब सिस्टम की Kinetic Energy कैसे लिखते हैं, तो सिस्टम की Kinetic Energy का मतलब अगर बहुत सारे पार्टिकल्स हों तो हम ऐसे नहीं लिख सकते, ये मैंने आपको बताया था कि ऐसे नहीं लिख सकते कि half into mass total into velocity of centre of mass का स्क्वायर, ऐसे नहीं लिख सकते। कैसे लिखेंगे, जितने भी पार्टिकल है सभी की वेलोसिटी, मतलब सभी की Kinetic Energy को सम करेंगे तो टोटल करेंगे तो क्या आएगी, kinetic energy of the system. इसको हम लिख सकते हैं ये half M I V I का स्क्वायर, राइट। We आई का स्क्वायर को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, V I vector dot V I, dot product कर रहे हैं तो ये सॉल्व होके कितना आएगा, वी आई का स्क्वायर ही आएगा। तो इस तरह से भी लिख सकते हैं। खैर, तो एक फॉर्मूला तो क्या आ गया, kinetic energy of the system लिखने का एक तरीका तो क्या आ गया ये। समझ में आई बात, ये तरीका क्या है, क्या है ये तरीका? इस तरीके में आप क्या कर रहे हो, इसमें आप सारे जितने भी पार्टिकल्स हैं उस सिस्टम में सभी का अलग-अलग Kinetic Energy लिख के आपने क्या किया, जोड़ दिया। तो इस तरीके से सिस्टम की Kinetic Energy आ जाती है। बोलो बात समझ में आई क्या? इसमें क्या किया है आपको, देखो एक सिस्टम की Kinetic Energy लिखनी है तो आपने हर पार्टिकल की अलग-अलग सबकी अपनी अपनी पर्सनल पर्सनल Kinetic Energy को लिखा और जोड़ दिया।
Yes sir.
एक फॉर्मूला और मैं ड्राइव करने वाला हूँ, वो ध्यान से देखना, देखो कैसे। तो देखो अभी फॉर्मूला क्या है आपके पास, ये वाला आया है कि sigma of half M I into V I का स्क्वायर। आई का मतलब one two three four five, मतलब जितने भी पार्टिकल्स है सभी की Kinetic Energy का टोटल Kinetic Energy system होती है। यहाँ पे वी आई का मतलब क्या है बताओ, मतलब वेलोसिटी, मैं यहाँ पे सब लिखा हुआ है साइड में, वी आई का मतलब है velocity of the particle with respect to ground. अच्छा हाँ, एक चीज और मैं बोल दूं कि ये जो Kinetic Energy हमने लिखी है, Kinetic Energy system, ये किसके रिस्पेक्ट में है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है, विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। क्योंकि यहाँ पे हमने देखो ये वेलोसिटी किसके रिस्पेक्ट में लिख रहे हैं, ये वी आई सब वेलोसिटी हमने जो यहाँ पे we one डाली है, यहाँ we to डाली है, अलग-अलग पार्टिकल्स की we one we to, ये सब किसके रिस्पेक्ट में है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है। तो ये Kinetic Energy भी किसके रिस्पेक्ट में आएगी, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में आएगी, ठीक है। तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ही Kinetic Energy निकाल रहा हूँ मैं सिस्टम की, लेकिन एक और फॉर्मूला बनेगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, तो उसका डेरिवेशन मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक। सो, सबसे पहले मैं वेलोसिटी समझा देता हूँ कि मैं वी आई लिखूंगा, उसका मतलब रहेगा velocity of the particle with respect to ground. Vi का मतलब रहेगा velocity of the particle with respect to ground. अलग अलग पार्टिकल है, यहाँ पे आई की वैल्यू वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, मतलब अलग अलग पार्टिकल की वेलोसिटी। फिर मैं एक टर्म यूज करूंगा वीसी, या इसको वीसी की जगह वीसीएम कर देता हूँ, तो मैं वीसी रहने देता हूँ, मैंने आगे वीसी यूज किया है ना। तो वीसी का मतलब क्या है, velocity of centre of mass with respect to ground. VC का मतलब क्या है, velocity of centre of mass. जो सिस्टम है उस सिस्टम का कुछ ना कुछ सेंटर ऑफ मास होगा, उस सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है वीसी। फिर एक चीज लिखे में VI with respect to centre of mass, इसका मतलब क्या है, velocity of particle with respect to centre of mass, V I C M, ठीक है। तो velocity of particle with respect to centre of mass को मैं क्या लिख सकता हूँ, V I minus V C, हमने ये पढ़ा है कहाँ पे, रिलेटिव मोशन में, कि अगर हम, अ, रिलेटिव मोशन का यूज करें, velocity of any particle with respect to centre of mass क्या हो जाएगा, velocity of particle with respect to ground minus velocity of centre of mass with respect to ground. तो बेसिकली ये वी आई देखो मैंने ग्राउंड के रिस्पेक्ट में और वी सी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में। बोलो क्या ये चीज समझ में आ गई आपको, ये जो लिखी है आपके सामने?
ये वाली बात V I V C V C V I C M, ये तीनों वेलोसिटी, ठीक है, आ गई, बहुत बढ़िया।
Yes sir.
अब, अब देखो मैं आ जाता हूँ फॉर्मूले पे, तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया क्या लिखा है। अब मैं यहाँ वी आई की जगह क्या लिख रहा हूँ, यहाँ से वी आई बराबर कितना हो जाएगा, देखो ये वाली टर्म इधर जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, वी आई मतलब velocity of particle with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass बराबर वी आई बन जाएगा। तो मैंने यहाँ पे वो लिख दिया, ये देखो वी आई की जगह मैंने क्या लिख दिया कि velocity of particle with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass का स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर तो हो ही रहा है। अब स्क्वायर हो रहा है, अब स्क्वायर कर दिया तो स्क्वायर कर दिया तो क्या बन जाएगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका square plus two into A into B. आया समझ? चलिए तो ये हमने ये लिख लिया। अब मैंने क्या किया, ये हाफ एम आई को अंदर मल्टीप्लाई किया, पहले हाफ एम आई को इससे मल्टीप्लाई किया, फिर इससे मल्टीप्लाई किया और फिर इससे मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो देखना जरा, तो सबसे पहले हाफ एम आई को मैंने इससे मल्टीप्लाई किया तो क्या बन गया, half M I V I का स्क्वायर, मतलब ये, ये क्या है, velocity of particle with respect to centre of mass का स्क्वायर, और सिग्मा मतलब कि जितने भी पार्टिकल है सिस्टम में उन सभी के लिए आएगा ये। तो क्या है ये कि आई का मतलब नंबर ऑफ the number लिखे हुए हैं, M one, M two, M three, M four. तो ये बेसिकली क्या है, kinetic energy of the particle with respect to centre of mass, क्योंकि यहाँ वेलोसिटी हम किसके रिस्पेक्ट में डाल रहे हैं, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में डाल रहे हैं। फिर हमने यहाँ सिग्मा एम आई का मल्टीप्लाई वीसी स्क्वायर से किया, इसका मतलब ये आ गया, ठीक। तो sigma of half M I V C का स्क्वायर, वीसी क्या है, velocity of centre of mass, ये तो फिक्स रहेगी किसी भी सिस्टम के लिए कि भाई हाँ ये है, वो चेंज हो सकती है नहीं हो सकती, वो डिपेंड करेगा कि फोर्स लग रहा है नहीं लग रहा है, लेकिन एट एनी मोमेंट इसकी वैल्यू तो ठीक है, वीसी कुछ ना कुछ रहेगी। और सिग्मा का मतलब हो गया सभी पार्टिकल्स के लिए। और लास्ट वाली टर्म क्या हो गई, इसको मैंने इससे मल्टीप्लाई किया तो बन गई sigma of half M I यहाँ तक, उसके बाद ये लिख दिया two into velocity of particle with respect to centre of mass into velocity of centre of mass. अब ध्यान से देखना, तो ये वाली चीज तो एज इट इज आ गई, अरे आ गई ना, ये वाली चीज भी मैंने एज इट इज लिख दी, ठीक है। अब इसमें कुछ कुछ होएगा देखना, पह-, सबसे पहले तो ये टू से टू कट गया, अरे कट गया। फिर यहाँ क्या बचा, M I V I C M into V C, तो मैंने इनको साथ में लिख दिया। ये क्या बन गया, sigma of M I into velocity of particle with respect to centre of mass. तो अभी अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था इस चीज को, ये चीज कितनी होती है, ये जीरो होती है। कैसे, देखो यहाँ पे हमने सीखा है, ये रहा, दिख रहा है, ये क्या है, sigma of mass of the particle into velocity of particle with respect to centre of mass. इसका जो मल्-, अ, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके समेशन होता है पूरे सिस्टम के लिए, वो हमेशा क्या आता है, जीरो। तो ये चीज कितनी हो गई, जीरो हो गई, है ना। तो फाइनली क्या आया, देखो ध्यान से देखना कि भाई, आ, मैं लिख देता हूँ एक बार, देखो ये, तो ये चीज तो क्या हो गई, इसको मैं क्या बोलूंगा, this is the, uh, kinetic energy of the system with respect to centre of mass. भाई ये चीज हो गई, क्यों हो गई, क्योंकि देखो काइनेटिक एनर्जी सिस्टम क्यों बोल रहा हूँ यहाँ पे, देखो सभी पार्टिकल्स की बात आ गई। एम आई का मतलब देखो, इसको मैं थोड़ा ओपन करके लिखूं तो क्या लिखूंगा, half M one velocity of one with respect to centre of mass का square plus half M two velocity of two with respect to centre of mass का स्क्वायर डॉट डॉट डॉट। समझ में आ रही बात? मतलब सभी पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी और यहाँ पे वेलोसिटी किसके रिस्पेक्ट में रखनी है, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में। तो ये क्या बन गई, kinetic energy of system with respect to centre of mass. Kinetic energy of, ऐसा लिखता हूँ और थोड़ा डिटेल में, summation of, summation of kinetic energy of individual particle with respect to COM। ठीक है, ये तो यही चीज है। अच्छा ये चीज क्या है, ये चीज क्या है, तो इसको समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा। देखो यहाँ पे अगर मैं वैल्यू रख दूं सभी में, तो देखो कांस्टेंट निकालूंगा पहले तो क्या बन जाएगा, कांस्टेंट, हाफ कांस्टेंट और वीसी कांस्टेंट, इसको बाहर निकाल लिया, क्या बन गया, हाफ इंटू वीसी स्क्वायर, अंदर क्या बचा, सिग्मा ऑफ एम आई, यही बचा। सिग्मा ऑफ एम आई का मतलब क्या हो गया, टोटल मास। अरे बोलो हुआ कि नहीं हुआ, सिग्मा ऑफ एम आई का मतलब क्या हो गया, टोटल मास। भाई किसी सिस्टम के लिए जो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी कुछ ना कुछ होगी, मतलब एज ए कांस्टेंट ही है एट ए मोमेंट, किसी मोमेंट के लिए तो कांस्टेंट ही है वो, हाफ तो एक कांस्टेंट, आ, वैल्यू है, दोनों बाहर आ जाएगी, अंदर क्या बचा, सिग्मा ऑफ एम आई, तो बेसिकली क्या बना, टोटल मास। तो ये क्या है, ये है kinetic energy of the centre of mass. भाई ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है half M total velocity of centre of mass का स्क्वायर, मतलब मास टोटल है और वेलोसिटी किसकी जुड़ी, सेंटर ऑफ मास की। तो बेसिकली मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, this is the kinetic energy of the centre of mass, right. कि अगर हम सारा का सारा मास, अ, सेंटर ऑफ मास पे मान लें, तो ये centre of mass as a particle assume कर लें कि भाई सेंटर ऑफ मास का एक पार्टिकल है जिस पे पूरा पूरा मास रखा हुआ है, तो बेसिकली क्या हो गई, kinetic energy of centre of mass as particle.
भाई सेंटर ऑफ मास कोई पार्टिकल मान लिया जिसका टोटल मास कितना हो गया, जो सिस्टम का मास है, ठीक है, और ये टर्म तो जीरो हो ही गई। तो जो आपका एक और फॉर्मूला जो निकल के आया, kinetic energy of the system with respect to, किसके रिस्पेक्ट में है ये, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में। भाई डेरिवेशन तो उसी का किया है ना अपन ने, बाद में निकल के ऐसा आ गया इस तरीके से। तो दो फॉर्मूले हैं आपके पास, हम अभी और अच्छे से आपको समझ में आएगा, अभी एक आध सवाल करेंगे जब हम। बाकी ये दो फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखने, kinetic energy of the system with respect to ground, with respect to ground. इसमें क्या किया है हमने, सभी पार्टिकल की अलग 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 Kinetic Energy निकाल के जोड़ दी है। और इसमें क्या किया है, पहले ये निकाली हमने, ये क्या है, summation of the individual particle, summation of kinetic energy of individual particle with respect to centre of mass, और ये क्या है, kinetic energy of the centre of mass. तो ये भी एक फॉर्मूला है, इसको मैं यहाँ भी कर देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। तो दो तरीके से आप kinetic energy of the system लिख सकते हो विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। एक तरीका ये है, इसमें summation of kinetic energy of individual particle with, अभी मैं एग्जांपल लेके दिखाऊँगा तो अच्छे से समझ में आएगा। बाकी यहाँ तक क्लियर है, ये डेरिवेशन कैसे हुआ एक बार आप फिर से देखना तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, राइट। हाँ जी, तो बेसिकली जो डेरिवेशन है ये हमें याद नहीं रखना है, बस ये फॉर्मूले हमें याद रखने हैं। Kinetic energy तो system with respect to centre of mass कैसे हम निकाल सकते हैं, ये भी है और ये भी है, राइट। तो ये फॉर्मूला बड़ा थोड़ा देखो, ये तो नॉर्मल फॉर्मूला है, मतलब मेथड है, इसका डेरिवेशन जो ऊपर वाले फॉर्मूले का डेरिवेशन इसी की तरह जैसे तो हुआ है, इसी में तो हमने वैल्यू रख के और थोड़ा सा सॉल्व करके डराइव किया है। तो ये तो हो गया एकदम बेसिक डेफिनेशन, भाई ये तरीका है निकालने का। और जो फॉर्मूला निकल के आ गया, मतलब इसको थोड़ा सॉल्व करके वो ये आ गया कि अगर आपको सिस्टम की Kinetic Energy निकालनी है तो आप सभी पार्टिकल्स की सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी निकाल के उनकी पर्सनल सबकी इंडिविजुअल Kinetic Energy का सम निकाल लो, प्लस उसमें क्या कर दो, kinetic energy of the centre of mass as a particle, kinetic energy of centre of mass as a particle को जोड़ दो, तो यही आ जाएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन करते हैं और उससे समझते हैं कि ऐसा होता है क्या। चलिए ये वाला क्वेश्चन करो। एक सिस्टम है जिसमें दो पार्टिकल हैं, दोनों की इंडिविजुअल वेलोसिटी दे रखी है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। कुछ ना दिया हो मतलब ये ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी है, इसका मास टू के जी है, इसका मास फोर के जी है, इसकी वेलोसिटी टेन मीटर पर सेकंड, इसकी वेलोसिटी टू मीटर पर सेकंड। आपको बताना है velocity of centre of mass क्या होगा, और आपको बताना है velocity of two K G and four K G with respect to centre of mass, मतलब इसकी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी और इस वाले पार्टिकल की सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी क्या होगी, बताइए।
तो सबसे पहले हम velocity of centre of mass निकाल लेते हैं। तो velocity of centre of mass निकालने का फॉर्मूला क्या है, याद है आपको? M one V one vector plus M two V two vector divided by M one plus M two, है ना? तो वैल्यू डाल दें इसमें। एम वन कितना है? टू के जी, और वेक्टर है तो विद डायरेक्शन आपको डालना है। डायरेक्शन मुझे आई कैप में ही दिख रही है दोनों, एक बस प्लस में है और एक माइनस में है, तो मैं आई कैप का यूज नहीं करूंगा, बस प्लस माइनस लिख लूंगा। तो ये कितना हो जाएगा? Two into ten minus four into two divided by M one plus M two कितना हो गया? टू प्लस फोर। तो ये कितना आ रहा है? टू मीटर पर सेकेंड, है ना? ठीक है, टू मीटर पर सेकेंड आ गया और पॉजिटिव आया है। इसका मतलब हमने जिस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना है उसी डायरेक्शन में velocity of centre of mass आई है। ठीक है, तो देखो कुछ ऐसा हो गया, मैं एक बार जैसे ये पार्टिकल थे, ठीक है, और इनका सेंटर ऑफ मास, सॉरी हाँ, इनका सेंटर ऑफ मास कहीं कहीं होगा, बीच में कहीं होगा, मान लेते हैं यहाँ है इनका सेंटर ऑफ मास, ये रहा, ये सेंटर ऑफ मास। तो सेंटर ऑफ मास कितनी वेलोसिटी से जा रहा है? इधर जा रहा है टू मीटर पर सेकेंड से। अब एक काम और कर दो कि सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इनकी वेलोसिटी बता दो। भाई ये दस और ये दो, तो किसके रिस्पेक्ट में है? ग्राउंड के रिस्पेक्ट में। आप सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इनकी वेलोसिटी बता दो। टू के जी की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में एंड फोर के जी की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में। तो ये डायग्राम मैं बना रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू COM। तो ऐसे भी बोल सकते हैं कि सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, और कई ऐसे भी बोल देते हैं in frame of centre of mass, C frame भी बोल देते हैं कई किताबों में, या फिर कई लोग इसको बोलते हैं सी फ्रेम। सी फ्रेम मतलब सेंटर ऑफ मास का फ्रेम। उसका मतलब बस यही है कि सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में देखना है। तो जल्दी से बताओ, टू के जी की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में क्या होगी एंड फोर के जी की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में क्या होगी। तो कैसे निकालते हैं रिलेटिव वेलोसिटी, याद है किसी को? बहुत बार यूज किए पूरे चैप्टर में, बार बार यूज हो रही है। तो देखो कैसे निकालते हैं। तो velocity of two K G with respect to COM, with respect to centre of mass, कैसे लिखूंगा? Velocity of two K G, two K G है ये, है ना, with respect to ground minus velocity of C M या सी ओ एम या सी, जो भी आपका मन है लिख सकते हो।
ठीक है, तो वेलोसिटी ऑफ टू के जी कितनी है, देखो जरा कितनी थी, टेन, और किधर आई कैप में दी है टेन, तो मैं लिख देता हूँ टेन पॉजिटिव में। और सी ओ एम की वेलोसिटी कितनी है, टू आई कैप, तो ये कितना आ गया, एट, प्लस में आया है, मतलब इस डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी आ गई एट। ठीक, अब फोर के जी के निकाल लेते जल्दी से, तो velocity of four K G with respect to centre of mass बराबर velocity of four K G, velocity four K G कितनी है, माइनस में टू माइनस, और ये सेंटर ऑफ मास की कितनी है, प्लस में टू, तो ये टू बराबर कितनी आ गई, माइनस फोर, माइनस फोर का मतलब इस डायरेक्शन में फोर मीटर पर सेकेंड। ठीक है, कोई डाउट है इसमें? तो ये सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में मैंने दोनों की वेलोसिटी निकाल ली। अच्छा, मैंने आपको एक बात बताई थी, याद करो कि सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में momentum of the system is always zero, बताई थी कि नहीं बताई थी? देखो ये लिखा हुआ, in centre of mass frame total momentum of the system is always zero. करके देखें कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखो तो हमने वेलोसिटी किसके, अ, फ्रेम में निकाल ली, सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में निकाल ली वेलोसिटी, है ना। अब इसका मोमेंटम लिखो, मोमेंटम कैसे लिखोगे, तो पी ऑफ सिस्टम किस फ्रेम में, सी फ्रेम में, मतलब सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में मैं सिस्टम का मोमेंटम लिख रहा हूँ। तो कैसे लिखूँगा, M one velocity of, uh, first particle with respect to centre of mass plus mass two velocity of particle two with respect to centre of mass, ये लिखूँगा ना। चलो करके देखो आ रहा है क्या। तो इधर क्या लिखूँगा, two into eight, eight positive में है तो इसलिए प्लस एट लिख दूँगा, प्लस यहाँ पे क्या लिखूँगा, एम हो गया फोर और वेलोसिटी कितनी हो गई माइनस फोर। बताओ जीरो आ रहा है क्या? अरे आना भी चाहिए था। सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में हमेशा सिस्टम का लीनियर मोमेंटम क्या आएगा, जीरो आएगा। अरे आ गया कि नहीं आया? ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपने सवालों के जवाब दे दिए, ओके, बहुत बढ़िया। अब इसी में, इसी से रिलेटेड एक सवाल और है, फाइंड, तीसरा सवाल मेरा, find kinetic energy of the system with respect to ground. Find kinetic energy of the system with respect to ground, ठीक है। तो ये चीज निकालने के हमारे पास दो फॉर्मूले हैं, हम दोनों का यूज करते हैं और देखते हैं कि सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, राइट। तो सबसे पहले मैं यूज करता हूँ हमारा बेसिक फॉर्मूला जो है, बेसिक फॉर्मूला जो है, तो बेसिक फॉर्मूला क्या है, ये है बेसिक फॉर्मूला, है ना। इसमें क्या करना होता है आपको कि यहाँ पे आपको बस ग्राउंड के रिस्पेक्ट में पार्टिकल की वेलोसिटी को ऐड करके लिखना रहता है। तो kinetic energy of the system with respect to ground, तो पहले फर्स्ट फॉर्मूला यूज करूँगा। फर्स्ट फॉर्मूले में क्या होता है, बस सभी जितने भी पार्टिकल हैं सभी की Kinetic Energy को निकालते जाओ और जोड़ते जाओ। ओके, देखते हैं। तो kinetic energy of the system, ठीक, विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। तो मैं अभी सी फ्रेम का यूज नहीं कर रहा हूँ, मतलब दूसरे वाले फॉर्मूले का यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी इस वाले फॉर्मूले का यूज कर रहा हूँ जो हमारा बेसिक फॉर्मूला है। कौन सा फॉर्मूला है, देखो ये लिया, half M I V I का स्क्वायर, है ना। तो क्या लिखेंगे, ये क्या हो जाएगा बताओ, half M one V one का square plus half M two V two का स्क्वायर, मतलब जितने भी पार्टिकल हैं सभी का आप जोड़ जोड़ के लिख दो। तो लिखो half M one mass one कितना है। आप ध्यान रखना बेटा, यहाँ पे ये वाली वेलोसिटीज मत लिख देना, ये वाली वेलोसिटी क्या है, सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में, जबकि फॉर्मूले में जो वी आई है मैंने आपको बताया था, देखो लिखा है यहाँ पे वी आई क्या है, velocity of particle with respect to ground. मतलब सबसे पहले तरीका जो हम सीखते आ रहे हैं स्टार्टिंग से Kinetic Energy लिखने का, है ना, जब कोई सेंटर ऑफ मास नहीं होता था, कोई सेंटर ऑफ मास का फ्रेम नहीं होता था उस वक्त, तो इसका मास टू के जी और इसकी वेलोसिटी टेन है। ओके, तो इसका मास टू है और वेलोसिटी टेन है, तो टेन का स्क्वायर प्लस हाफ, दूसरे का मास कितना है, फोर है ना, फोर है और वेलोसिटी कितनी है, टू, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में टू का स्क्वायर। सॉल्व करो, ये कितना आ रहा है, एक सौ आठ जूल आ रहा है ना, वन जीरो एट जूल। ठीक है भाई, ये फॉर्मूले से तो इतना आ रहा है। ओके, अब हम यूज करेंगे दूसरा वाला फॉर्मूला और देखते हैं उससे क्या आंसर आता है। जो हमने एक नई चीज सीखी थी ना आज, ये वाली, इसको यूज करेंगे और देखते हैं इससे क्या आता है। और इसको यूज करना भी सीखेंगे कि भाई यूज कैसे करते हैं इसको। तो देखो ये नई चीज, नया, नया तरीके का फॉर्मूला, इसको यूज करके देखते हैं, है ना। ओके, तो यहाँ पे Kinetic Energy सिस्टम लिखने के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, देखो kinetic energy of the system लिखने के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, पहले तो half M I velocity of particle with respect to centre of mass का स्क्वायर। मतलब यहाँ पे आपको, अ, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में जो पार्टिकल की वेलोसिटीज आई हैं उनको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ निकाल रखा हमने सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी एट है, इसकी वेलोसिटी फोर है। चलो तो फॉर्मूला लगाएँ तो ये क्या बन जाएगा, half M one V one with respect to centre of mass का square plus half M two V two with respect to centre of mass का स्क्वायर। अगर और भी होते तो और लिखने पड़ते। तो ये वाली टर्म तो कौन सी बन गई, ये जो लिखी हुई है वो तो ये है, समझ में आई बात, मतलब ये पूरी ये वाली चीज, तो ये सिग्मा लगा हुआ है ना, सिग्मा मतलब जितने भी पार्टिकल है सभी के लिए, प्लस प्लस ये वाली चीज, तो ये तो बड़ा ही सिंपल है, ये है half mass total into velocity of centre of mass का स्क्वायर। ठीक, चलिए तो वैल्यू डालते हैं, half M one, mass one कितना है तो देख लो, मास वन है टू और सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी है एट, तो मास है टू और सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी है एट का square, sorry plus half mass कितना है इसका फोर और सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी आई थी फोर, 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 ठीक है, तो ये हो जाएगा फोर का square plus half mass total, total mass कितना हो जाएगा बताओ, एक का मास है दो, एक का मास है चार, टोटल मास हो जाएगा छह into velocity of centre of mass का square. Velocity of centre of mass निकाली हमने, कहाँ निकाली, देखो ये रही velocity of centre of mass कितनी है टू, है ना, तो टू का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करो कितना आ रहा है, इस चीज को सॉल्व करो कितना आ रहा है, इसको सॉल्व करो कितना आ रहा है बताओ, क्या ये भी एक सौ आठ आ रहा है क्या, सॉल्व करो फिर बताओ, ऐसे मत बोलो, सॉल्व करके बताओ क्या ये भी एक सौ आठ आ रहा है क्या, देखा। तो इस तरीके से हम फॉर्मूले यूज करेंगे ये वाले। अरे बात समझ में आई, ऐसे भी यूज करेंगे ऐसे भी, जो जब जो सही लगेगा, जो आसान पड़ेगा, जहाँ पे जो लगाना सही रहेगा वो हम उसका यूज करेंगे, ठीक। तो ये आपको सिखाया गया है, ये क्वेश्चन कराने का मकसद यही था कि आप ये चीजें सीख जाओ जो हमने ऊपर थ्योरेटिकली लिखी हैं, उन चीजों को यूज कैसे करना है। ओके, चलिए चलिए अब ये क्वेश्चन है आपके सामने, ये दो पार्टिकल्स हैं M one and M two, ये we one velocity से जा रहा है मास एम वन का पार्टिकल, और ये we to velocity से जा रहा है एम टू मास का पार्टिकल, दोनों ही x direction, positive x direction में जा रहे हैं। तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन फाइंड करना है, अ, velocity of centre of mass, और सेकंड में फाइंड करना है kinetic energy of the system with respect to centre of mass, with respect to centre of mass आपको निकालना है। कैसे निकालते हैं, ये रहा ना भाई ये चीज क्या थी, ये चीज जो हमने लिखी है ना यहाँ पे, ये चीज, ये वाली चीज, ये क्या है, kinetic energy of the particle, individual particle with respect to centre of mass. तो मतलब वो क्या था, kinetic energy system with respect to centre of mass था। मतलब इसमें केवल आपको मैंने ये निकालने बोला है, केवल इतना पार्ट। भाई ये जो टोटल था काइनेटिक एनर्जी सिस्टम, ये तो किसके रेस्पेक्ट में था, विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड था ये। तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में तो ये पूरा फॉर्मूला है ये, या फिर ऐसे भी निकाल सकते हैं, है ना। ये अकेला क्या है, ये है kinetic energy of the system with respect to centre of mass. देखो मैं लिखा है सब, ये रहा कि summation of kinetic energy of the individual particle with respect to centre of mass. तो टोटल होके क्या बन गया, kinetic energy of the system with respect to centre of mass. ठीक है, ओके। अरे आई बात समझ में। पर जब ग्राउंड के रिस्पेक्ट में काइनेटिक एनर्जी लिखते हैं तो ये टर्म और हमें ऐड करनी पड़ती है, यहाँ पे हम सिर्फ ये कैलकुलेट करेंगे। तो करो, कैसे करोगे बताओ। तो सबसे पहले तो हम, अ, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकाल लेते हैं, बड़ा ही आसान है। तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकालने के लिए फॉर्मूला हम जानते ही हैं, वी सी ओ एम बराबर M one V one plus M two V two, वही लिखना ही है, M one V one plus M two V two divided by M one plus M two. अरे आ गई velocity of centre of mass. भाई एक जनरलाइज फॉर्मूला हम डराइव करना चाहते हैं तो इसलिए मैंने एक नॉर्मल, अ, जनरल वेलोसिटीज मानी है, राइट, डायरेक्शन भी दोनों की सेम साइड ली है। अब हम फाइंड करेंगे kinetic energy of the system with respect to centre of mass. तो उसके लिए सबसे पहले हमें, चलो लिख ही लेते हैं एक साथ ही। तो kinetic energy of the system, दूसरा सवाल हम फाइंड करते हैं। Kinetic energy of the system with respect to, side में लिख लेता हूँ इसको, ये हम किसके रिस्पेक्ट में फाइंड कर रहे हैं, सी ओ एम। तो कैसे लिखेंगे, हम यहाँ लिखेंगे half M one velocity of one with respect to centre of mass का square plus half M two velocity of two with respect to centre of mass का स्क्वायर। सिंपल है, यही लिखेंगे ना, बस लिखते हैं। अब इसमें वैल्यू डालते हैं, तो हाफ एम वन, बताओ क्या लिखूँगा, velocity of particle one with respect to centre of mass को रिलेटिव के फॉर्मूले से क्या लिख सकते हैं, velocity of one minus velocity of centre of mass, यही हो जाएगा ना यार। वही रिलेटिव का फॉर्मूला ऐसे तो होता है कि velocity of A with respect to B बराबर velocity of A with respect to ground minus velocity of B. तो वही, तो यहाँ क्या लिखूँगा, velocity of one minus velocity of centre of mass का square plus half M two velocity of two minus velocity of centre of mass का स्क्वायर। ठीक, अब यहाँ पे वैल्यू डाल देते हैं velocity of centre of mass की, ये नहीं ना value, velocity of centre of mass की वैल्यू यहाँ और यहाँ डालो वैल्यू, तो क्या बन जाएगी इक्वेशन, ये half M one V one minus M one V one plus M two V two upon M one plus M two का square plus half M two V two minus M one V one plus M two V two upon M one plus M two का होल स्क्वायर। ठीक, अब इसको अभी सॉल्व करना है आपको। तो आप जब इसको सॉल्व करोगे ना थोड़ा सा, जैसे यहाँ एलसीएम लोगे तो ये एम वन we one वाली टर्म कट जाएगी कुछ, मतलब अच्छा सॉरी ये मल्टीप्लीकेशन में आएगा तो यहाँ बनेगा M one V one plus M two V one, तो एम वन we one वाली टर्म कट जाएगी, एम टू we one वाली टर्म रहेगी, तो मतलब सॉल्व कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो फाइनल जो रिजल्ट आएगा, फाइनल जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, half M one M two upon M one plus M two V one minus V two का होल स्क्वायर। ये आएगी kinetic energy of the system with respect to, किसके रिस्पेक्ट में आई है ये, टू पार्टिकल के लिए, टू पार्टिकल सिस्टम के लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। देखो इसका यूज बताता हूँ मैं आपको। जैसे अब देखो ये फॉर्मूला हमारा एक आ गया, तो मान लो आपको तो ये नहीं निकालना है, आपसे ये नहीं पूछा गया है कि kinetic energy of the system निकालो with respect to centre of mass, आपसे तो यही पूछा गया है या आपको जरूरत है सवाल में कि ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ही निकालनी है, है ना। लेकिन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में निकालने के लिए आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे क्या? हाँ बिल्कुल ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे हम। तो जब ये वाली चीज आप रखोगे तो आपको कितना टाइम लग जाएगा? देखो पहले सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज निकालो, फिर रखो। यहाँ तो हमने निकाल के रख रखी थी तो सीधा वैल्यू पुट कर दिया, है ना। अदरवाइज टाइम लग जाएगा ना। तो उसी टाइम को बचाने के लिए हमने ड्राइव किया है, उसी टाइम को बचाने के लिए इसको हमने ड्राइव किया है। इसमें आपको कुछ निकालना नहीं पड़ेगा। ये we one we to क्या है, ओरिजिनल जो वेलोसिटी थी वही है, राइट। तो जो फॉर्मूला आया आपका वो है kinetic energy of the system with respect to centre of mass is equal to half m1 m2 upon m1 plus m2। ये v1 minus v2 क्या है बताओ? जो इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटीज दे रखी है उनकी रिलेटिव वेलोसिटी लिख सकता हूँ दोनों पार्टिकल की। भाई दोनों की रिलेटिव वेलोसिटी मेरे को लिखनी है कि velocity of one with respect to two क्या लिखूंगा, v1 minus v2 लिखूंगा ना। तो ये क्या लिख दूं, v relative का स्क्वायर ठीक। और ये जो है ना, इसको ये M one M two upon M one plus M two, इसका एक नाम होता है, इसको हम नाम देते हैं रिड्यूस्ड मास, ऐसा नाम दिया गया है रिड्यूस्ड मास, मतलब दो मास थे अलग अलग एम वन एम टू, उसकी जगह रिड्यूस्ड मास, और इसको रिप्रेजेंट करते हैं म्यू से, ठीक। तो इन सारी चीजों को रिप्लेस कर दिया जाए तो आपका फाइनल फॉर्मूला आ रहा है kinetic, kinetic energy of the system with respect to centre of mass, ये सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में Kinetic एनर्जी है, is equal to half mu V relative का स्क्वायर। और ये फॉर्मूला केवल कब यूज हो सकता है, टू मास सिस्टम के लिए हो सकता है, क्योंकि हमने जो डराइव किया है उसमें क्या, देखो ये तो जनरल है, ऊपर जो हमने लिखा है ना, देखो यहाँ पे तो हमने ऐसा कुछ बोला नहीं था कि टू मास के थ्री मास, यहाँ तो जितने मास हो उतने अच्छे, कोई दिक्कत नहीं है, बस सिग्मा लगा के जोड़ते जाएँगे जोड़ते जाएँगे जोड़ते जाएँगे। लेकिन ये जो पर्टिकुलर डेरिवेशन है ये कब वैलिड है, ये कब लग सकता है, फॉर टू पार्टिकल सिस्टम। बताओ यहाँ तक बात समझ में आई कि नहीं आई? आई बात समझ में? अच्छा चलो एक बात बताओ कि सोचना ध्यान से कि अगर मान लो दोनों पार्टिकल की वेलोसिटी सेम हो जाए, कुछ ऐसा हो सिस्टम, या फिर इनिशियली दोनों पार्टिकल की वेलोसिटीज सेम दे रखी है, we one दे रखी है और इसकी भी we one ही है, तो रिलेटिव वेलोसिटी कितनी आ जाएगी यहाँ पे, V one minus V two बराबर we one, we relative लिखोगे ना, V one minus V two का स्क्वायर जीरो आ जाएगा अगर we one बराबर we to है तो। और उस वक्त आपको Kinetic एनर्जी, मतलब तो ये चीज जीरो हो जाएगी, kinetic energy of system with respect to centre of mass वाला टर्म जीरो हो जाएगा, है ना, मतलब इसमें ये वाली टर्म जीरो हो जाएगा, तो सिस्टम की Kinetic एनर्जी विद रिस्पेक्ट केवल क्या बचेगी, ये वाली बचेगी। मतलब मैं आपको क्या सिखाना चाह रहा हूँ कि अगर अभी मैं क्वेश्चंस भी कराऊँगा इसके, कि अगर मान लो ये कोई सिस्टम होता दो पार्टिकल का, ये एम वन है और ये we one मास है और ये एम टू और ये we to मास है, ये किसी तरीके से एक दूसरे से मान लो स्प्रिंग से या किसी चीज से जुड़े हुए हैं और ये, अ, ऑसिलेशन करते हुए मूव कर रहे हैं, तो किसी मोमेंट पर मान लो भाई वेलोसिटी कम ज्यादा होंगी अगर स्प्रिंग से जुड़े हुए हैं और ऑसिलेट कर रहे हैं तो इनकी वेलोसिटी, ये तो इनिशियल वेलोसिटी है, है ना, तो इनकी वेलोसिटी कम ज्यादा कम ज्यादा होगी। तो किसी मोमेंट पर मान लो अगर इनकी वेलोसिटी बराबर हो गई तो उस केस में ये वाला टर्म तो ज़ीरो हो जाएगा, है ना? मतलब जो नेट Kinetic एनर्जी होती है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वो कितनी होती है बताओ? ये वाली होती है ना नेट Kinetic एनर्जी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, तो ये वाला टर्म तो ज़ीरो हो जाएगा, राइट? ये तो ज़ीरो हो भी नहीं सकता, क्यों? अगर initially velocity of centre of mass है कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ velocity of centre of mass है, भाई ये वाला देखो ना इक्वेशन क्या है, देखो हाफ़ है इसमें मास टोटल है वो कभी ज़ीरो नहीं हो सकता, हाफ़ कभी ज़ीरो नहीं हो सकता, और velocity of centre of mass अगर इनिशियली कुछ ना कुछ है सिस्टम की, सिस्टम के पास कुछ ना कुछ velocity of centre of mass है, तो वो तो फिर रहेगी ना हमेशा, जब तक कि एक्सटर्नल फोर्स ना लगे उसको ज़ीरो कर दे, राइट? तो ऐसा मैं कह सकता हूँ कि किसी भी सिस्टम का मिनिमम से minimum kinetic energy half M total V C O M का स्क्वायर तो होगी, अगर वी सी एम ज़ीरो हो गया किसी केस में तो वो ज़ीरो हो जाएगी, राइट? तो minimum kinetic energy of the particle half mass total V C O M का स्क्वायर। ये अभी कैसे यूज़ होगा इस क्वेश्चन में मैं आपको बताऊँगा। मैंने आपको बस एक बात बताई है कि ऐसे दो मास हैं m1 और उसके पास वेलोसिटी v1 है, ये m2 है और वेलोसिटी v2 है, और ये किसी तरीके से कम ज्यादा वेलोसिटी करते हुए मतलब स्प्रिंग से कनेक्टेड है और हमने छोड़ दिया तो ऐसे मूव करेंगे, ऐसे जंप करते हुए मतलब कुछ ऑसिलेट करते हुए, दोलन करते हुए ये मूव करेंगे तो उनकी वेलोसिटी कम ज्यादा होगी, किसी मोमेंट पे दोनों की वेलोसिटी बराबर भी हो जाएगी। उस केस में उस सिस्टम के पास मिनिमम Kinetic एनर्जी होगी, राइट। सवाल आएँगे अभी आपके सामने किस सिस्टम की मिनिमम Kinetic एनर्जी निकालो, तो उसके लिए मैंने आपको एक बात बताई है, ठीक। अभी क्वेश्चन करते हैं, चलिए तो हम यही पढ़ते हैं two block and spring system, ठीक। देखिए तो ये क्वेश्चन है, बड़ी फेमस क्वेश्चन है और ऐसे आते हैं, ठीक। जैसे यहाँ पे दो ब्लॉक हैं टू एम और एम मास के, और स्मूथ सरफेस पर ये रखे हुए हैं। तो इनिशियली क्या है कि ये जो मास एम का ब्लॉक है उसको वी, अच्छा इनिशियली जो स्प्रिंग है वो नॉर्मल लेंथ में है और स्प्रिंग का जो स्प्रिंग कांस्टेंट है वो के दे रखा है। स्प्रिंग कांस्टेंट होता है ना स्प्रिंग का, वो के दे रखा है। इनिशियली ये नॉर्मल लेंथ में, मतलब आराम से ब्लॉक रखे हुए हैं। फिर अचानक से हमने क्या किया कि मास एम के ब्लॉक को इधर वेलोसिटी we दे दी, तो बताओ क्या होगा, ये ब्लॉक इधर जाए आगे जाएगा तो ये इसको भी अपने साथ खींच के ले जाएगा। फिर ये कुछ एस एच एम करते हुए आगे पीछे आगे पीछे एस एच एम करते हुए ये आगे की तरफ मूव करेंगे। तो क्या होगा, स्प्रिंग कंप्रेस होगी, फिर एलोंगेट होगी, फिर कंप्रेस होगी, फिर एलोंगेट होगी, इस तरीके से मोशन करते हुए आगे पीछे आगे पीछे भी ऑसिलेशन भी करेंगे, मतलब ये आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, और ओवरऑल पूरा का पूरा सिस्टम आगे भी मूव करेगा, दोनों काम एक साथ होंगे। तो आपको बताना है maximum extension in the spring during the subsequent motion, मतलब जो मोशन होगा उसमें मैक्सिमम एक्सटेंशन क्या होगा स्प्रिंग का, और फिर आपको बताना है maximum and minimum speed of mass two M block, ठीक।
चलिए तो चलिए इसको करने के मैं कुछ आपको मेथड बताता हूँ अलग अलग हम चीज़ों को समझते हैं, थ्योरी समझने की कोशिश करते हैं इसमें, है ना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस मोशन को समझते हैं और इस मोशन को सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में ऑब्जर्व करते हैं। Because अगर हम ग्राउंड फ्रेम से इसे देखेंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें दोनों जो ब्लॉक हैं वो आगे पीछे आगे पीछे भी मूव कर रहे हैं, इस तरीके से ऑसिलेट कर रहे हैं और पूरा सिस्टम एक साथ आगे भी जा रहा है। तो देख रहे हो आगे पीछे आगे, मतलब बहुत कॉम्प्लिकेटेड मोशन है। लेकिन अगर हम सी फ्रेम में बैठ जाएं, इसका सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी के फ्रेम में बैठ जाएं, यहाँ पे हम इसके फ्रेम में चले जाएं, तो हमें ये पूरा सिस्टम अब आगे जाता हुआ नहीं दिखेगा, क्योंकि आगे जाते ये velocity of centre of mass ही थे ना, तो ये आगे जाता हुआ नहीं दिखेगा। इसके मतलब आपको सिखाया था ना रिलेटिव में कि जिसके फ्रेम में चले जाते हैं उसके रिस्पेक्ट, उसको रेस्ट पे मान लेते हैं, राइट। तो हम यहाँ सी फ्रेम में चले गए तो ये पूरा सिस्टम आगे नहीं जा रहा है, तो हमें अब ये वाले ब्लॉक्स केवल आगे पीछे आगे पीछे मूव होते हुए ही नजर आएंगे, तो सिस्टम थोड़ा सिंपल हो जाएगा, राइट। तो इसलिए हम जाते हैं सबसे पहले सी फ्रेम में सवाल को सॉल्व करेंगे। मैं दोनों फ्रेम में आपको करके दिखाऊंगा। तो हमें जरूरत पड़ेगी velocity of centre of mass की, तो हम सबसे पहले velocity of centre of mass तो निकाल ही लेते हैं। तो velocity of centre of mass is equal to कितना आएगा बताओ, M one V one plus M two V two upon M one plus M two करेंगे, राइट। तो देखो यहाँ पे टू एम, इसकी वेलोसिटी कितनी है जीरो, तो क्या लिखूंगा two M into zero plus M into V divided by two M plus M यानी कि थ्री एम, तो यहाँ से कितना आ गया we by three. तो velocity of centre of mass क्या आ गई, we by three आ गई, राइट। अच्छा एक बात और बताओ कि क्या इस मोशन में जो मोशन हो रहा है इसमें क्या एक्सटर्नल फोर्स लग रहे हैं कहीं से? देखो सरफेस स्मूथ है, ये स्प्रिंग फोर्स लगेगा, बस स्प्रिंग फोर्स इसको आगे पीछे ऐसे इस पे भी इधर लगाएगा, इस पे इधर लगाएगा या अपनी तरफ लगाएगा, वो डिपेंड करता है कि स्प्रिंग खिंची हुई है या दबी हुई है, मतलब इलोंगेट है या कंप्रेस्ड है। तो अगर मैं पूरे को सिस्टम मानूंगा तो जो स्प्रिंग फोर्स है वो तो इंटरनल फोर्स हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। मतलब यहाँ पे एक्सटर्नल डायरेक्शन में, मतलब सॉरी एक्सटर्नल कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है एक्स डायरेक्शन में, वाई में भी नहीं लग रहा है क्योंकि जो एम जी लग रहा है वो नॉर्मल से बैलेंस हो जा रहा है, राइट। यहाँ पे मतलब कुल मिला के नेट फोर्स यहाँ पे जीरो है, ठीक। चलिए तो velocity of centre of mass के velocity of centre of mass हमने निकाल ली। अब सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में हम पूरे मोशन को ऑब्जर्व करते हैं, तो उसे हम कहते हैं सी फ्रेम में इस मोशन को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक।
मतलब with respect to centre of mass. तो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं कि इनिशियली क्या है। देखो ये चीज हो रही है, ये इनिशियल डायग्राम है, ठीक। तो ध्यान से देखना कि जो रेड कलर में होगा वो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज हैं। तो हम यहाँ पे क्या बना रहे हैं, सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में इस तरीके से। तो हम हटा देते हैं इसे और यहाँ सेंटर ऑफ मास देख लेते हैं, हमारा सेंटर ऑफ मास कहाँ है, यहीं कहीं आएगा सेंटर ऑफ मास, बीच में मान लेते हैं यहाँ कहीं सेंटर ऑफ मास आएगा। और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी कितनी है, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है we by three. अब आप बताओगे मुझे, ये सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है, ठीक। क्या बताओगे आप मुझे कि सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज क्या-क्या आएँगी इनकी। Velocity of centre of mass is equal to V by three, ठीक। आगे की तरफ, हाँ अब जल्दी जल्दी बताते जाओ कि ये हो गया सबसे इनिशियल वाला, सबसे पहले पहले जो दे रखा है आपको, यहाँ सिचुएशन दे रखी है, ये वाली मैंने बनाई है अभी फर्स्ट। तो यहाँ पे दोनों ब्लॉक के पास क्या-क्या वेलोसिटीज होंगी with respect to centre of mass, जल्दी जल्दी बता जाइए। पहले टू एम की क्या होगी, फिर बताओ एम की क्या होगी, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज बोलो। तो मैं ब्लैक कलर से जो वेलोसिटीज दिखाऊँगा वो होंगी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, और ग्रीन कलर से जो दिखाऊँगा वो होंगी ग्राउंड के, सॉरी सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में। तो ये ब्लैक में जो होंगी वो क्या होंगी, विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ठीक है, ताकि थोड़ा हम क्लियर रहें। तो यहाँ पे ग्राउंड के रिस्पेक्ट में इसके पास वेलोसिटी है v और इसके पास कितनी है, जीरो। चलिए बताइए सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, तो जल्दी जल्दी निकाल सकते हो ना, या फिर टाइम लगेगा? जल्दी जल्दी निकाल दो यार। कैसे निकालते हैं रिलेटिव? ये चलो इसको ब्लॉक ए ले लो, इसको ब्लॉक बी ले लो, तो नाम से क्या सही रहता है। तो velocity of A with respect to centre of mass क्या लिखोगे, V A minus velocity of centre of mass, velocity of A कितनी है zero minus velocity centre of कितनी we by three, तो माइनस we by three आ गई। माइनस we by three का मतलब किधर आई, इस डायरेक्शन में we by three I, right. अब वेलोसिटी ऑफ बी तो क्या लिखेंगे, V B minus V C, तो वी बी कितना है, V minus V by three, तो कितनी आ गई है, टू we by three. तो इसकी इस डायरेक्शन में वेलोसिटी आ गई सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में टू we by three, right. मतलब सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट का मतलब क्या है कि हम इस सेंटर ऑफ मास पे बैठ गए मक्खी बन के। अब जो मोशन को ऑब्जर्व कर रहे हैं हम इस सेंटर ऑफ मास पे बैठकर ही कर रहे हैं, ठीक। अरे बात समझ में आई क्या?
तो हमें ये ब्लॉक कैसे दिखाई देंगे? हम यहाँ पे बैठे हैं तो ये वाला ब्लॉक तो हमें इधर जाता हुआ दिखाई देगा we by three से, और ये वाला ब्लॉक हमें इधर जाता हुआ दिखाई देगा टू बाई we three से। अभी ये रस, ये जो स्प्रिंग है अभी ना तो खिंची हुई है ना दबी हुई है, ये है नॉर्मल लेंथ पर। अब बताओ क्या होगा, ये ब्लॉक इधर जा रहा है, ये ब्लॉक इधर जा रहा है, तो अब स्प्रिंग खिंचेगी या दबेगी? स्प्रिंग खिंचेगी, है ना, स्प्रिंग में इलोंगेट होगी स्प्रिंग, राइट, स्प्रिंग इलोंगेट होगी। तो अगला मोमेंट हम वो बनाते हैं जब स्प्रिंग इलोंगेट होते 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 अपने मैक्सिमम इलोंगेशन पे पहुँच गई, ठीक। तो स्प्रिंग इलोंगेट होते होते मैक्सिमम इलोंगेशन पे पहुँच गई। तो इसको थोड़ा सा वही, इसको थोड़ा सा हम दूर कर दें, ये इलोंगेट होते होते दोनों साइड से होगी तो दोनों साइड से थोड़ा दूर कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो स्प्रिंग को भी बड़ा करना पड़ेगा। ये स्प्रिंग इलोंगेट हो गई, अरे दिखाई दे रहा है, खिंच गई। अभी ये नॉर्मल लेंथ में नहीं है, ये इलोंगेट हो चुकी है, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है, ठीक है, अच्छी बात है। ये एलोंगेट हो चुकी है तो इसका एक्सटेंशन कितना आ चुका है, मैक्सिमम एलोंगेशन। क्या लिख दूँ मैं इसमें, मैक्सिमम एलोंगेशन, ठीक है। पर सेंटर ऑफ मास तो हम सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, इसका सेंटर ऑफ मास तो हमें वहीं लगेगा और इसकी वेलोसिटी भी कांस्टेंट रहेगी क्योंकि हमने देख लिया ऑलरेडी कि इसमें एफ नेट तो जीरो ही है, तो मतलब सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी तो चेंज हो ही नहीं सकती अगर फोर्स नहीं लग रहे हैं तो, राइट। अच्छा तो बताओ ये मैक्सिमम एलोंगेशन है, है ना, तो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में ये दोनों ब्लॉक हमें क्या दिखेंगे, जीरो वेलोसिटी पे दिखेंगे, इसकी वेलोसिटी भी जीरो। एक मोमेंट के लिए दोनों की वेलोसिटी जीरो होगी कि नहीं होगी बताओ, सोचो ना ध्यान से कि इधर खिंचता जा रहा है, खिंचता जा रहा है, इधर खिंचता जा रहा है, खिंचता जा रहा है, खिंचता जा रहा है, कभी तो कभी ना कभी मैक्सिमम एलोंगेशन का मतलब क्या हुआ कि इसके बाद अब स्प्रिंग खिंच नहीं सकती, खिंच नहीं सकती मतलब एक मोमेंट के लिए यहाँ पे दोनों ब्लॉक रेस्ट में आएँगे, पर किसके रिस्पेक्ट में ये वेलोसिटी जीरो, हम किसके रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, तो ये वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में क्या आ गई, जीरो आ गई, राइट। तो बताओ ग्राउंड के रिस्पेक्ट में क्या वेलोसिटी है ब्लॉक ए की और ब्लॉक बी की, ए की और बी की, ये किसके रिस्पेक्ट में है, देखो ग्रीन से लिखिए ना, तो सेंटर ऑफ मास के फ्रेम के रिस्पेक्ट में है ये, तो बताओ ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ये कितनी आ गई, कैसे निकालें? यही फॉर्मूला यूज करेंगे भाई। ऐसा करता हूं मैं एक बार में लिख देता हूँ आपको फॉर्मूला। देखो velocity of A with respect to centre of mass क्या लिखेंगे, velocity of A minus velocity of centre of mass, है ना। यहाँ पे ये जो ए होती है वो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में होती है, हमें यही चाहिए अभी, तो हम यहाँ लिखेंगे velocity of A with respect to बराबर V A C M plus V C M, right. बोलो भैया, भाई ऊपर हमने क्या निकाली थी, ऊपर में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में दे रखी थी और सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में हमने निकाली थी। नीचे सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में पता है ऐसा, नीचे सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में पता है, देखो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में पता है ना जीरो जीरो है, हमें किसके रिस्पेक्ट में निकालनी है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, तो बता दो जरा। तो velocity of A with respect to centre zero है और velocity of centre V by three है, तो कितनी आ गई वी बाई थ्री, तो इसकी वी बाई थ्री आ गई भाई, पॉजिटिव में आई है इसका मतलब आगे आई है वी बाई थ्री। और बी की बताओ कितनी आई, इसके लिए भी फॉर्मूला यही हो जाएगा, velocity of B with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass हो जाएगा जीरो प्लस वी बाई थ्री, तो इसकी भी कितनी आ गई बी बाई थ्री। मतलब एक बात समझे आप कि मैक्सिमम जब इलोंगेशन होगा उस वक्त ग्राउंड के रिस्पेक्ट में दोनों की वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में सेम वेलोसिटी हो जाएगी, और किसके बराबर, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी के बराबर। मतलब पूरा का पूरा सिस्टम एक ही डायरेक्शन में आगे की तरफ जा रहा है, कितने से, बी बाई थ्री से, राइट। बात समझ में आई क्या? बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, ये बात समझना। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, समझ में आई आपको बात, कि जब मैक्सिमम एलोंगेशन होगा उस वक्त दोनों पार्टिकल की वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में सेम मैग्नीट्यूड की हो जाएगी, और वो मैग्नीट्यूड हमेशा किसके बराबर होगा, सेंटर ऑफ मास के बराबर। देखो ना यहाँ पे, तो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म तो जीरो हो गया, तो ये सीओएम के बराबर ही आएगी ना यहाँ पे और यहाँ। अरे बात समझ में आई, ओके। तो ये वाला टर्म आ गया। अब क्या होगा बताओ, अब क्या होगा सोचो, ये मैक्सिमम एलोंगेशन पर पहुंच चुके हैं, एक मोमेंट के लिए जीरो हो चुके हैं। अब क्या होगा, ये वापस आना स्टार्ट करेंगे, ब्लॉक, ब्लॉक वापस आना स्टार्ट करेंगे। अरे बोलो भाई, इसके बाद क्या होगा, अब ये वापस आएंगे भाई, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट की बात कर रहा हूँ, वापस आएंगे तो ठीक है भाई, वापस आएंगे तो अगला मोमेंट हम बनाते हैं जब ये अगेन नॉर्मल लेंथ पे आएगा। भाई पहले नॉर्मल लेंथ पे था, फिर खींच रहे हैं, देखो हमने सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में ऑब्जर्व कर रहे हैं, इधर बी बाई थ्री से जा रहा है, इधर टू बाई थ्री से जा रहा है, मैक्सिमम एलोंगेट हुए, अब ये वापस आएंगे तो ये अगेन नॉर्मल लेंथ में आएंगे कि नहीं आएंगे यार, नॉर्मल लेंथ से ही तो गुजरेंगे। तो हम फिर से डायग्राम बनाते हैं, नॉर्मल लेंथ में आ गई ये वापस से, और देखते हैं कि क्या-क्या वेलोसिटीज रहेंगी इनकी नॉर्मल लेंथ के रेस्पेक्ट में।
तो ये वापस से नॉर्मल लेंथ के रिस्पेक्ट में हम बना रहे हैं इस तरीके से, ठीक है, बताइए। तो ये थर्ड केस हो गया जब ये अगेन नॉर्मल लेंथ में आ गए, है ना, ठीक। तो बताओ अभी इनके पास वेलोसिटीज क्या रहेंगी, बताओ। पहले सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में बताओ, फिर ग्राउंड के रिस्पेक्ट में निकालेंगे। जैसे हमने यहाँ किया, पहले सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में मैक्सिमम एलोंगेशन है तो जीरो जीरो, अब ये वापस आए तो क्या होगी वेलोसिटी, तो ध्यान रखना जब ये ब्लॉक जा, देखो ये नॉर्मल लेंथ थी, जब ये ब्लॉक जा इनिशियल केस में थे तो इनके पास वेलोसिटी इधर थी, ए ब्लॉक के पास बी बाई थ्री इधर थी और इस बी ब्लॉक के पास टू बाई थ्री इधर थी। ये गए और वापस आए, है ना, ये गए आए हैं और वापस इस मोमेंट पे आए हैं, तो इनकी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड तो वही रहेगा लेकिन डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। कैसे देखना, जैसे जब ये जा रहा था तो इसकी वेलोसिटी बी बाई थ्री थी ना, अब इसकी वेलोसिटी बी बाई थ्री इस डायरेक्शन में हो जाएगी और इसकी टू बी बाई थ्री तो, तो इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में टू बी बाई थ्री हो जाएगी, ठीक। तो इसकी वेलोसिटी इधर कितनी हो गई बी बाई थ्री और इसकी वेलोसिटी इधर कितनी हो गई टू बी बाई थ्री, है ना, क्योंकि वापस नॉर्मल लेंथ पे आ गया ना, तो इतनी सिमेट्री इसमें होती है। इसको हम और डिटेल में एस एच एम जब पढ़ेंगे तब समझ सकते हैं कि क्यों ऐसा हुआ, और वैसे भी समझ में आ रहा है यहाँ भाई जितनी वेलोसिटी से ये पहले थे तो पहले जा रहे थे, अब आ रहे हैं तो सेम फोर्स अप्लाई हुए हैं, जिस तरीके से फोर्स ने वेलोसिटी इनकी चेंज करके जीरो की थी, अब सेम फोर्स से बढ़ेगी तो वही की वही वेलोसिटी हो जाएगी, राइट। ये वेलोसिटी टू we से जीरो हुई थी तो वापस से टू बी हो जाएगी, बस डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, राइट। तो ये वेलोसिटी किसके रिस्पेक्ट में है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है। अब बताओ, सॉरी, ये वेलोसिटी किसके रिस्पेक्ट में है, सी फ्रेम के रिस्पेक्ट में है, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में है। अब मुझे बताओ कि ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ये वेलोसिटी क्या आएँगी, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज निकालो जल्दी से, क्या आएँगी। तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ए की वेलोसिटी हम कैसे निकालेंगे, ए की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में प्लस सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी। तो ए की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में कितनी है भाई, ये ए है और ये बी है, तो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी है we by three और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है we by three, तो कितना हो गया two V by three, positive में आया मतलब इस डायरेक्शन में कितनी आ गई टू we by three. और बी बी की बात कर लें तो velocity of B with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass, तो velocity of B with minus two V by three है, तो हम लिखेंगे minus two V by three plus B by three, तो कितना हो गया है माइनस बी बाई थ्री, मतलब इस डायरेक्शन में बी बाई थ्री। समझ में आई बात? बताइए आगे क्या होगा, क्या ये यहीं रुक जाएँगे? हम किसके रिस्पेक्ट में ऑब्जर्व कर रहे हैं? सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में ही ऑब्जर्व कर रहे हैं। सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इनकी वेलोसिटीज देखो, इधर है we by three, इधर है टू बी बाई थ्री, तो ये यहाँ पे रुकेंगे नहीं अभी। अब क्या होगा, अब ये देखो नॉर्मल लेंथ में आ गई, अब स्प्रिंग का कंप्रेशन स्टार्ट होगा। ध्यान से देखना, जब यहाँ पे थे इधर की साइड वेलोसिटी, इधर की साइड वेलोसिटी, क्या हुआ, एलोंगेशन हुआ, मैक्सिमम एलोंगेशन पे गए, यहाँ पे सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में velocity of centre of mass zero हुई। अब दोनों की वेलोसिटी ऐसे है, अब ये दब रही है स्प्रिंग, दबते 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 क्या होगा, मिनिमम एलोंगेशन पे ये पहुंचेगी। ठीक, चलिए तो अब केस होगा मिनिमम एलोंगेशन का, सॉरी मैक्सिमम कंप्रेशन का। ठीक है, मैक्सिमम कंप्रेशन, कंप्रेस हो गया अब स्प्रिंग, है ना, तो कंप्रेस होते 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 इतनी कंप्रेस हो जाएगी, मान लो, इसको बोलेंगे अपन मैक्सिमम कंप्रेशन। ठीक, कंप्रेशन का मतलब उसमें कितना दबाव उत्पन्न हो गया है। अरे बात समझ में आ रही है, समझना ध्यान से। तो ये फोर्थ सिचुएशन आ गई। ठीक, फोर्थ सिचुएशन, इसको क्या बोलेंगे हम, मैक्सिमम कंप्रेशन, अधिकतम दबाव स्प्रिंग में। अरे देखो सिचुएशन क्लियर है। सबसे पहले क्या हुआ था, नॉर्मल लेंथ में थी, फिर मैक्सिमम एलोंगेशन हुआ, मतलब अधिकतम खिंचाव स्प्रिंग में आया, फिर स्प्रिंग वापस से नॉर्मल लेंथ में आई, अब ये दबती गई दबती गई तो मैक्सिमम कंप्रेशन आ गया, राइट। यहाँ पे भी क्या होगा, जब मैक्सिमम कंप्रेशन हो जाएगा, मैक्सिमम यानी उसके बाद स्प्रिंग अब दब नहीं सकती है, तो क्या होगा बताओ, दोनों ब्लॉक्स सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में कितनी हो जाएगी वेलोसिटी इनकी, जीरो हो जाएगी। ये अपना सेंटर ऑफ मास और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी बी बाई थ्री। बताओ ये बात क्लियर है आपको कि जब मैक्सिमम कंप्रेशन होगा, अगर मैं उसको पहले अगर मैंने इसको मिनिमम इलोंगेशन बोल दिया तो वो गलत टर्म है, वो नहीं यूज करनी है। मिनिमम इलोंगेशन जैसा कुछ नहीं होता है, दो चीजें होती हैं, maximum elongation and maximum compression, मतलब अधिकतम खिंचाव एंड अधिकतम दबाव। ठीक, तो ये हो गया मैक्सिमम कंप्रेशन। मैक्सिमम कंप्रेशन में इसके बाद ये दब नहीं सकती, तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या हो गई, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में जीरो। तो बताइए ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज क्या आ गई, तो velocity of A with respect to ground कितना आ जाएगा? Velocity of A with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass. और वैसे ही वेलोसिटी बी की बात करेंगे तो velocity of B with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass. देखोगे कितना आ जाएगा? Zero plus V by three V by three, और ये भी आ जाएगा zero plus V by three V by three. यानी कि जब अधिकतम कंप्रेशन होगा, अधिकतम दबाव होगा स्प्रिंग में, उस वक्त भी वही सिचुएशन आएगी जो सिचुएशन अधिकतम खिंचाव में आई थी। ध्यान से देख पा रहे हो आप? देखो ध्यान से, जब अधिकतम खिंचाव था, अधिकतम इलोंगेशन था, उस वक्त भी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में दोनों ब्लॉक मोमेंट, एक मोमेंट के लिए रेस्ट पे आ गए थे और पूरा का पूरा system velocity of centre of mass से आगे जा रहा था। सेम यहाँ पे भी ऐसा ही हो रहा है, जो velocity of centre of mass V by three उसी से पूरा सिस्टम आगे जा रहा है, है ना? बताओ आगे यहाँ तक समझ में। अब क्या होगा, एक मोमेंट के लिए ऐसा होगा मैक्सिमम कंप्रेशन। अब क्या होगा, अब ये वापस से, हाँ अब ये वापस से ऐसे खींचना स्टार्ट होगी, मतलब वापस से ये किसमें आएगी, नॉर्मल लेंथ में आएगी पहले, नहीं इलोंगेशन से पहले नॉर्मल लेंथ में आएगी। देखो ध्यान से देखना, जब यहाँ पे नॉर्मल लेंथ में थी, खिंचते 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 मैक्सिमम इलोंगेशन आया। अब जब मैक्सिमम इलोंगेशन के बाद पहले नॉर्मल लेंथ में आएगी, मतलब अभी ये दोनों ब्लॉक पास आना स्टार्ट हुए हैं, लेकिन स्प्रिंग दबी नहीं है, स्प्रिंग तो खिंची हुई है। भाई खिंचना किसे कहते हैं? जब स्प्रिंग की लेंथ नॉर्मल लेंथ से ज्यादा होती है उसे हम खिंची हुई स्प्रिंग कहते हैं ना। मतलब यहाँ से यहाँ तक ये जो ट्रांजेक्शन हुआ है दो से तीन, इसमें स्प्रिंग खिंची हुई है, लेकिन स्प्रिंग की खिंचाव कम होता जा रहा है, स्प्रिंग का खिंचाव खिंचाव कम होते होते ये अपने नॉर्मल लेंथ में आ गई है। उसके बाद फिर स्प्रिंग दबना स्टार्ट हुई है और ये मैक्सिमम कंप्रेशन आ गया है। अब स्प्रिंग का कंप्रेशन कम होने लगेगा और ये वापस नॉर्मल लेंथ में आएगी, राइट। तो कुछ ऐसा पांचवा केस, मतलब इसके बाद ही आ जाएगा इस तरीके से कि ये वापस से किसमें आ गई, अपने नॉर्मल लेंथ में आ गई, ऐसा ये वापस से नॉर्मल लेंथ में आ गई। तो बताओ अब क्या होगा, तो नॉर्मल लेंथ में आ गई, इसका मतलब इसकी अब वेलोसिटी क्या होगी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, देखना ध्यान से, पूरा पूरी एक साथ देखो कि सबसे पहले नॉर्मल लेंथ में थी तो वेलोसिटी इधर we by थी, इधर टू we by three थी, फिर मैक्सिमम एलोंगेशन हुआ तो वेलोसिटी जीरो हो गई, फिर ब्लॉक वापस आए, जब नॉर्मल लेंथ में आए तो सेम वेलोसिटी अपोजिट हो गई, सेम वेलोसिटी अपोजिट हो गई, राइट। फिर मैक्सिमम कंप्रेशन हुआ, अब क्या होगा, सेम वेलोसिटी फिर अपोजिट हो जाएगी ये वाली, है ना। मतलब अब इसकी वेलोसिटी इधर we by three और इसकी वेलोसिटी इधर टू we by three हो जाएगी। सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी तो we by three ही है। अब यहाँ पे अगर आप ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज निकालोगे तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी जीरो आ जाएगी और इसकी वेलोसिटी we आ जाएगी। निकाल के देखो, तो velocity of A with respect to centre of mass कितनी है, माइनस we by three, और velocity of centre mass V by three तो कितनी आ गई, जीरो, और वेलोसिटी ऑफ बी तो ये velocity of B with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass कितनी आ गई, two V by three minus V by three बराबर सॉरी प्लस आएगा, सॉरी यहाँ प्लस है ना, अरे दिखाई देता है आपको, और जूम कर दो, देखो velocity of block B is equal to velocity of block with respect to centre of mass, ये सेंटर ऑफ मास लिखा है, ठीक है, तो प्लस आएगा ना क्योंकि दोनों ही सेम डायरेक्शन में आगे की तरफ, तो कितना हो जाएगा, वी हो जाएगा। इस पूरी सिचुएशन में अब देखो क्या हुआ, ये जो पांचवी सिचुएशन है क्या ये पहली के जैसी हो गई सेम? देखो फर्स्ट में भी तो यही था, फर्स्ट में भी तो यही था कि इस ब्लॉक के पास सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इधर we by three थी और ग्राउंड के रिस्पेक्ट में जीरो थी। इस वाले यानी कि बी ब्लॉक के पास सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इधर टू we by three थी और ग्राउंड के रिस्पेक्ट में जीरो थी। मतलब अब अगला सिचुएशन क्या आएगी, जो छठी सिचुएशन आएगी वो दूसरी के बराबर हो जाएगी। मतलब अब ये प्रक्रिया बार बार रिपीट होगी, यही होता रहेगा आप हर टाइम। भाई एक से दो हुआ, दो से तीन हुआ, तीन से चार हुआ, चार से वापस से एक हो गया, फिर एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, फिर चार से वापस से एक, फिर एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, फिर चार, यही चलता रहेगा कार्यक्रम। भाई जो पांचवी सिचुएशन थी वो तो पहली के बराबर आ गई ना, समझ में आई बात। तो हम यहाँ इन चार पांच डायग्राम से हमने ये सीखा कि इस ब्लॉक के साथ होगा क्या, पूरी सिचुएशन हमारे सामने आंखों के सामने है। अब हम जो भी सवाल हैं उनके जवाब बड़ी आसानी से दे सकते हैं, ठीक है। तो ये समझना बहुत जरूरी होता है कि क्या हो रहा है असलियत में, असलियत में ये कैसा मोशन करेगा। तो सी फ्रेम में समझना आसान होता है, मैंने आपको दोनों में बता दिया, सी फ्रेम और ग्राउंड, कि इस स्थिति में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में क्या वेलोसिटी होंगी, इस स्थिति में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में क्या होंगी, इस स्थिति में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में क्या होंगी, इस स्थिति में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में क्या होंगी। फिर ये तो वापस से यही आ गया, ठीक। बोलो बात समझ में आई ये वाली, यहाँ तक सीख गए आप अच्छे से, कोई डाउट है तो इसको रिवाइज करना पड़ेगा, है ना।
हाँ तो अभी तक मैंने सवाल के जवाब नहीं दिए हैं, ये वाला सवाल कि find the maximum extension in the spring during subsequent motion. तो मैक्सिमम एक्सटेंशन बोल दो या मैक्सिमम इलोंगेशन बोल दो, एक ही बात है। तो ये वाला आंसर आ जाएगा दूसरे में। और maximum and minimum speed of two M block during the motion, ये जो टू एम ब्लॉक है इसकी पूरे मोशन में मैक्सिमम स्पीड क्या है और मिनिमम स्पीड क्या है। अब देखो कुछ नहीं बोला, इसका मतलब ये ग्राउंड के रिस्पेक्ट में पूछना चाह रहा है, टू एम ब्लॉक की स्पीड ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्राउंड के रिस्पेक्ट में देखो वेलोसिटी जीरो है, फिर वेलोसिटी जीरो से वी वाई थ्री हुई, फिर वी वाई थ्री से टू वी वाई थ्री हुई, फिर टू वी वाई थ्री से वी वाई थ्री हुई और फिर जीरो हो गई। तो मिनिमम तो जीरो दिखाई दे रही है, हाँ, और maximum two V by three दिखाई दे रही है। चलिए तो अब हमें ये निकालना है, उसके बाद हम क्लास को फिनिश करेंगे। Maximum extension in the spring during subsequent motion, maximum extension in the spring during subsequent motion. भाई ये बात तो समझ में आ गई हमें कि जब मैक्सिमम एक्सटेंशन होगा, मैक्सिमम एलोंगेशन होगा, तब इसकी वेलोसिटीज क्या होंगी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में। पर ये मैक्सिमम एलोंगेशन होगा कितना, ये भी तो निकालना है कि मैक्सिमम एलोंगेशन होगा कितना। तो ये निकालना बड़ा ही आसान है। अब मैं सवाल कर देता हूँ, मैक्सिमम एलोंगेशन कितना होगा ये निकालना तो बहुत ही आसान है। हमें सिंपल क्या लगाना है, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन देखना। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रहा हूँ, मैं लगा रहा हूँ मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन। भाई मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन क्यों लगा पा रहा हूं मैं, क्योंकि यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है वो फोर्स कौन सा है, स्प्रिंग फोर्स है, और स्प्रिंग फोर्स ही लग रहा है बस जो वर्क डन कर रहा है, स्प्रिंग फोर्स इनको चला रहा है, सब कुछ वही कर रहा है, और spring force is the conservative force. तो कंजर्वेटिव फोर्स के लिए हम, हाँ कंजर्वेटिव फोर्स है तो उसके लिए हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकते हैं। तो क्या लिखते हैं mechanical energy conservation, kinetic energy initial plus potential energy initial बराबर K final plus U final. अब हमारे पास चॉइस है कि हम सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में लगाएं कि ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, दोनों के रिस्पेक्ट में आपको करके दिखाता हूं। तो अभी मैं लगा रहा हूं विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ठीक है, ओके। तो इनिशियल किसको माने और फाइनल किसको माने, तो देख लेते हैं। इनिशियल तो इसी को ले लेते हैं जो सिचुएशन हमें दे रखी है फर्स्ट, और मैक्सिमम एलोंगेशन कितना आ जाएगा ये, तो इनिशियल सिचुएशन और फाइनल सिचुएशन ये ले लें, ये वन और टू, राइट। वन को हम बोल देंगे इनिशियल सिचुएशन और टू को बोल देंगे फाइनल। तो यहाँ पे ये जो हमने वन नंबर दिया है ऊपर, ये इनिशियल है और ये फाइनल है, ठीक।
चलिए, तो इनिशियल स्थिति में Kinetic Energy क्या लिखूं? ये टू एम के पास ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी है जीरो और एम के पास ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी है वी, तो Kinetic Energy कितनी आ गई बताइए? तो एक ब्लॉक की तो जीरो आ गई और दूसरे वाले ब्लॉक की आ गई हाफ एम वी स्क्वायर। क्या दिक्कत है क्या किसी को? बोलो। क्योंकि मैं देखो मैंने मेंशन कर दिया पहले कि ग्राउंड के रिस्पेक्ट में लिख रहा हूँ, तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में लिख रहा हूँ तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ही वेलोसिटीज लिखूँगा, है ना। अच्छा, अब मैं लिखूँगा पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी में ग्रेविटेशन तो होगी नहीं क्योंकि सेम लेवल पे कार्यक्रम हो रहा है सारा, बस स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी आएगी। तो इनिशियली स्प्रिंग अपने नॉर्मल लेंथ में है ना, इनिशियली स्प्रिंग अपने नॉर्मल लेंथ में है, तो जब नॉर्मल लेंथ में स्प्रिंग है तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई? जीरो बराबर। अब फाइनल की बात करते हैं, तो फाइनल मतलब सेकंड सिचुएशन, ये वाली। तो सेकंड सिचुएशन में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटीज क्या है, दोनों की सेम है, we by three और इसकी भी कितनी है, we by three. तो Kinetic Energy हम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखो हाफ मास है two M into V by three का square plus half M into V by three का स्क्वायर। ठीक है भाई, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में लिख रहे हैं ना, तो ऐसे ही लिख सकते हैं ग्राउंड के रिस्पेक्ट में तो हम। बाकी एक तरीका और था, याद करो, kinetic energy of the system with respect to ground, क्या तरीका था? Kinetic energy of the system with respect to centre of mass plus kinetic energy of the centre of mass, है ना, ये भी था ना। तो दोनों से लिख के दिखाऊं कि इसी से लिख दूं बस, कैसे भी लिख सकते हो, ये आपकी इच्छा है, आएगा वही, ये हमने देखा था ना स्टार्टिंग में, आता वही है। Kinetic energy of the system with respect to ground लिखने के आपके पास दो फॉर्मूले हैं। कौन से दो फॉर्मूले, किन दो फॉर्मूले की बात कर रहा हूँ, देखो फिर से दिखा, इन दो फॉर्मूले की बात कर रहा हूँ। आप चाहे ये वाला यूज करें चाहे ये वाला यूज करें, मैंने जो भी लिखी है वो इस वाले से लिख दी क्योंकि मुझे दोनों वेलोसिटी पता थी, है ना। आप चाहे तो इससे भी लिख सकते हैं। जब इससे लिखते तो क्या होता बताओ, हमारे वाले सिचुएशन में ये वाला फॉर्मूला आप यूज कर रहे हो मान लो, तो ये वाली टर्म तो जीरो हो जाती फाइनल में, क्योंकि फाइनली सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में दोनों की वेलोसिटी क्या आई है, जीरो आई है ना। देखो देखो देखो, हाँ देखो फाइनल ये वाली सिचुएशन है, तो इसकी भी वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में जीरो, इसकी वेलोसिटी भी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में जीरो, तो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में Kinetic energy कितनी आ गई? ज़ीरो। भाई दो मास का सिस्टम है ना, तो हम उसमें तो ये वाला फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो जो अभी भी ड्राइव किया हमने, ये वाला। तो यहाँ पे आप we relative लिखते ना, यहाँ पे velocity v one minus v two किसके रिस्पेक्ट में होती है? तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ये देखो v one v two ground के रिस्पेक्ट में तो है ये we one we to, है ना। तो देखो यहाँ पे आप we one we to क्या हो जाएँगे, बराबर हो जाएँगे ना v y three v y three. कुल मिला के Kinetic energy इस तरीके से आ जाएगी। बताओ किसी को कोई डाउट? इतने सारे तरीके से मैंने आपको बता दिया kinetic energy of the system लिखना with respect to ground. Plus, plus क्या लिखेंगे? Potential energy. तो तब पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखूंगा? तो भाई ये है हमारी फाइनल सिचुएशन। यहाँ पे स्प्रिंग जो मैक्सिमम एलोंगेशन में है, तो मान लेते हैं कि यहाँ पे जो स्प्रिंग खिंच गई है वो एक्स मैक्स खिंच गई है, भाई जितनी खिंच सकती थी मैक्सिमम उतनी। तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी? हाफ के एक्स मैक्स का स्क्वायर। बस इसको सॉल्व करो, आपके पास एक्स मैक्स की वैल्यू आ जाएगी। सॉल्व करो जल्दी से कितनी आ रही है, तो ये आ रही है आपके पास हाफ एम वी स्क्वायर बराबर M V square by nine plus M V square by eighteen plus half K X max का स्क्वायर। सॉल्व करो, बताओ कितना आ रहा है। हाँ बिल्कुल सही जवाब। यहाँ से एक्स मैक्स की वैल्यू निकल के आ रही है under root of two M V square upon three K, ठीक। और अगर इसी क्वेश्चन को हम करते with respect to centre of mass, तो मतलब एक और तरीके से इसको कर सकते थे। लगाना हमें मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन ही था, इक्वेशन हम यहाँ पे यही लिखते, kinetic energy initial plus potential energy initial बराबर kinetic energy final plus potential energy final. बस यहाँ पे जो हम Kinetic energy लिखते वो किसके रिस्पेक्ट में लिखते हैं, with respect to centre of mass, या कह सकता हूँ सी फ्रेम में लिखते हैं। अरे बात समझ में आई?
देखो Kinetic energy यहाँ पे हमको किसके रिस्पेक्ट में लिखनी पड़ती? सेंटर ऑफ़ मास के रिस्पेक्ट में। पोटेंशियल एनर्जी पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो तो वैसी ही रहती है। Kinetic energy centre of mass के रिस्पेक्ट में। हाँ भाई तो Kinetic energy का सेंटर ऑफ़ मास के रिस्पेक्ट में लिखने का फॉर्मूला ये रहा। Kinetic energy of system with respect to centre of mass में लिखने का फॉर्मूला ये रहा, राइट? अरे है ना, हाफ़ म्यू वी रिलेटिव का स्क्वायर। We relative मतलब जो उसके पास जो भी वेलोसिटी है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वो निकालनी है, रिलेटिव वेलोसिटी, और लिख देना है। ठीक है, चलिए लगाते हैं ना, ये फॉर्मूला आपको लगाना सिखाता हूँ। तो Kinetic energy इनिशियल लिखूँगा मैं, क्या लिखूँगा? हाफ़ म्यू वी रिलेटिव का स्क्वायर, ये इनिशियल वाली हो जाएगी, प्लस you initial जो भी होगा अभी बताता हूँ, और के फाइनल में क्या लिखोगे? हाफ़ म्यू वी रिलेटिव पर कौन सी फाइनल वाली का स्क्वायर प्लस you final. चलो इनिशियल का मतलब क्या है? सिचुएशन वन, और फाइनल का मतलब क्या है? सिचुएशन टू। वन से टू के बीच में अपन लगा रहे हैं। हाँ भाई, तो म्यू तो मैं अलग से कैलकुलेट करके रख लूँ, म्यू तो सेम ही आएगा, M one M two upon M one plus M two, तो M into two M upon M one plus M two कितना हो जाएगा? थ्री एम, तो कितना हो जाएगा? टू एम बाई थ्री। ठीक है, म्यू मैं डाल दूँगा लास्ट में, ये कितना हो जाएगा? हाफ़ म्यू वी रिलेटिव। तो फ़र्स्ट वाली सिचुएशन में वी रिलेटिव निकालेंगे, तो फ़र्स्ट वाली सिचुएशन में आए हम, यहाँ हमने देखा ग्राउंड के रिस्पेक्ट में रहती है, ये ध्यान रखना है ना। तो इसकी वेलोसिटी ज़ीरो है, इसकी वेलोसिटी v है, तो we relative कितना हो जाएगा? V minus zero बराबर v। ठीक, तो we relative के स्क्वायर में हम क्या लिख देंगे? We square. अरे कोई दिक्कत है क्या? प्लस पोटेंशियल एनर्जी इनिशियल कितनी हो जाएगी? ज़ीरो। क्यों? इनिशियली तो वो नॉर्मल लेंथ में ना स्प्रिंग, भाई पोटेंशियल तो सेम रहेगी, यहाँ भी ज़ीरो थी, यहाँ भी ज़ीरो हो जाएगी, बराबर हाफ़ म्यू। यहाँ बताओ we relative का स्क्वायर क्या आएगा? तो चलते हैं सेकंड सिचुएशन में। हाँ भाई, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ग्राउंड के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी we three है, वी बाई थ्री है, और इसकी वेलोसिटी भी वी बाई थ्री है, तो v by three minus v by three कितना आ गया? ज़ीरो। We relative कितना आ गया? ज़ीरो। तो हमने क्या लिख दिया यहाँ पे? ज़ीरो का स्क्वायर प्लस यू फाइनल कितना हो गया? हाफ़ के एक्स मैक्स का स्क्वायर। अब सॉल्व कर दो, देखो कितनी छोटी इक्वेशन बनी है, कितनी छोटी बनी है। यहाँ पे हाफ़ की जगह हाफ़ लिखा, म्यू कितना निकल के आया? टू एम बाई थ्री, तो यहाँ लिखा two m by three into यहाँ से निकला we square बराबर, ये वाली टर्म तो ज़ीरो हो ही गई, ये क्या बचा? हाफ़ के एक्स मैक्स का स्क्वायर। तो क्या निकला यहाँ से? एक्स मैक्स सीधे, देखो कितनी जल्दी आ गया आंसर यहाँ से। एक्स मैक्स बराबर कितना आया? Two m v square upon three का अंडर रूट। बताइए सेम आंसर आया कि नहीं आया?
सेम आंसर आया। तो यहाँ पे अपने कितनी सारी चीजें लिखनी पड़ी थी, यहाँ पे केवल एक चीज में काम हो गया। तो कई बार ये आंसर मेथड सिंपल पड़ेगा, कई बार ये वाला मेथड सिंपल पड़ेगा, मतलब कई बार ग्राउंड के रिस्पेक्ट में सिंपल पड़ेगा, कभी सी फ्रेम के रिस्पेक्ट में सिंपल पड़ेगा, ठीक। थ्री के भी आएगा, ओके, इस तरीके से। तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे और इसका रिवीजन करके आना पड़ेगा आपको बहुत ज्यादा, कल कम से कम तीन चार बार पढ़ने पड़ेंगे नोट्स और वीडियो भी देखने पड़ेंगे, ठीक। तो उसके बाद फिर हम आगे हम क्वेश्चंस करेंगे जिनमें हम इनका यूज करेंगे। तो बेसिकली आज हमने क्या पढ़ी है, थ्योरी पढ़ी है, है ना। ओके चलो।